Hello everyone, welcome to my channel. आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि constituency के hindi में क्या मतलब होते हैं। तो constituency के दो मुख्य मतलब होते हैं। एक होता है चुनावी क्षेत्र। ये किसी देश का वह ऑफिशियल क्षेत्र होता है जो किसी खास विधायक या सांसद को चुनने के लिए जिम्मेदार होता है। हर क्षेत्र में सिर्फ एक ही प्रतिनिधि चुना जाता है। या फिर iska matlab होता है समर्थक या मतदाता वर्ग, यानी constituency ka matlab उन लोगों का समूह भी हो सकता है जो किसी खास मसले, नेता या पार्टी को अपना समर्थन देते हैं। इस मामले में constituency का सीधा संबंध चुनाव से नहीं होता, बल्कि किसी खास मुद्दे या विचारधारा को मानने वाले लोगों के समूह से होता है। जैसे कि the senior visited her constituency to address their concerns and listen to their feedback. Senator ने अपने चुनाव क्षेत्र को उनकी चिंताओं का समाधान करने और उनकी प्रतिक्रिया को सुनने के लिए यात्रा की। ठीक है, तो इसके साथ इस वीडियो में बस इतना ही।